दोस्तों फ़िश का pani बदलने के लिए आपको इस तरीके से फ़िश का pani बदलना है। देखिए ये हमारा fish tank है और हमने एक डब्बा ले लिया है और अभी हम इसका इतना टैंक खाली कर चुके हैं। आइए पूरा भरा था यहाँ ऊपर तक, तो हम इसका जो है इस तरीके से निकाल के एक अलग उसमें डब्बे में डाल देंगे। आपको जब भी दूसरा पानी डालना है तो इसका पूरा टैंक का इतना पानी करीब खाली कर लीजिए और फिर नया पानी इसमें भर दीजिए। और उसके पहले आप ये पूरा टैंक अच्छे से साफ़ कर लीजिए ताकि टैंक आपका साफ़ भी दिखेगा। और पूरा पानी खाली ना करके सिर्फ आप आधा पानी खाली कर सकते हैं, जिससे कि आपकी फ़िश को कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आप आधा पानी बदलते हो तो उससे फ़ायदा ये होता है कि जब आप कोई नया पानी डालते हो तो वो नया पानी का टेम्परेचर और इस पानी का टेम्परेचर मिक्स हो जाता है, जिससे कि मछलियों को इस पानी में सर्वाइव करने में दिक्कत नहीं होती है। लेकिन अगर आप पूरा पानी खाली करते हो, नया पानी डालते हो, तो उसमें आपको थोड़ा बहुत मछलियों को सर्वाइव करने में दिक्कत होती है, ऐसे मछली जो है नीचे बैठने लगती है। तो आपको ये करना है कि जब भी आप पानी खाली करें तो ये आधा खाली करें, यहाँ तक कर लें इतना। उसके बाद फिर आप इसमें कोई दूसरा जो पानी है आपका बोर का पानी, कुएँ का, वो आप डाल दीजिए, तो उससे जो है मछली अच्छा सर्वाइव करती है, नीचे ज़्यादा बैठेगी नहीं। इसमें एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ, आपको पूरा टैंक कब खाली करना है, जब आपका टैंक बहुत ज़्यादा गंदा हो जाए, अति से ज़्यादा, तब आप ये पूरा टैंक खाली कर लीजिए। उस पर भी आपको पूरा टैंक खाली करने के समय पूरा जो पानी निकालने के वक्त आपको एक बाल्टी में इसका पानी अलग से रख लेना है इस तरीके से, और उसके बाद इस टैंक को पूरा साफ़ करके इसमें नया पानी भरना है। और उसमें जब आप नया पानी भर लो और जब आप अपने फ़िश को वापस डालते हैं तो आपको एक बात याद रखना, अगर आपकी फ़िश उस नए पानी के टेम्परेचर में नहीं रह पा रही है, नीचे बैठ रही है, सर्वाइव नहीं कर पा रही, तो जो भी फ़िश नीचे बैठ रही है आप उस फ़िश को उठा के वापस से जो पुरानी बाल्टी में जो आपने रखे थे सेव करके, आपको उसी में उसे डाल देना है। इससे होगा ये कि वो मछली उस पानी के टेम्परेचर में वापस से रह जाएगी। फिर धीरे से जब समय देख के 3-4 घंटे बाद फिर वापस से आपको उस पानी में डाल देना है। ऐसा करने से होगा ये कि उसको पानी के टेम्परेचर जो है उसको दिक्कत नहीं करेगा। ये आपको तभी करना है जब आप पूरा टैंक खाली करें। अगर पूरा टैंक खाली करके साफ़ कर रहे हैं तो बस एक बाल्टी में उसका पानी थोड़ा सा बचा लीजिए, ताकि आपको आपकी फ़िश को अगर कोई दिक्कत आ रही हो, नीचे बैठ रही है, तो आप वापस से उस फ़िश को उस पुराने पानी में डाल सकें। लेकिन अभी हम ये काम नहीं कर रहे हैं, अभी हम सिर्फ आधा fish tank खाली कर रहे हैं। अगर आप ये काम 15 दिन में भी करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आपका टैंक साफ़ रहेगा, बढ़िया साफ़ सुथरा रहेगा। लेकिन अगर आप महीने दो दो महीने साफ़ नहीं करते हो, बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है, तब आप पूरा टैंक साफ़ करिए और उस समय आप इस टाइप की प्रोसेस कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना fish tank को साफ़ कर सकते हो, अपने पानी को बदल सकते हो। अगर आपको कुछ भी पूछा तो नीचे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। अभी के लिए इतने दोस्तों, बाय, टेक केयर।